हम लगातार आपको विधानसबा सीटों के चनावी समिकरन के बारे में बता रहे हैं और वहां के उम्मीदवारों के बारे में जानकारी दे रहे हैं नमस्कार दनगरी न्यूज के खास प्रोग्राम चनावी नगरी में आप सभी का स्वागत है नरसद्विका मनोहर सोनी आपके साथ पिशली कडी में हमने बात की थी सादुल शहर विधानसबा सीट की आज हम बात करेंगे जहाचपुर विधानसबा सीट के बारे में सबसे पहले बात करते हैं 2018 में हुए विधानसबा चनाव की तो आपको बता दे 2018 में हुए चनाव में सीट पर कुल 2,30,126 मत दाता थे जिनोंने बीजेपी उमीदवार गोपी चंद मीना को चर्याण में 1,970 वोट देकर जिताया था तो वही कॉंग्रेस के धीरज गूजर को सिर्फ 81,717 मत दाताओ का ही समर्थन मिल पाय था और उन्हें 13,253 मोटों से हार का सामना करना पड़ा था अब बात करते हैं इस महीने होने वाले विधान सबाचनाओ की तो आपको बता दे 25 नवंबर को होने वाले विधान सबाचनाओ में सीफ पर लगबग 2,46,344 में मत दाता है जो अपने मत का प्रयोग करेंगे पिशली बार की तरह इस बार भी कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों पार्टियों ने अपने पुराने उमीद बार को ही मैदान में उता रहा है कॉंग्रेस ने फिर से एक बार धीरच गूजर परदाव केला है तो वही बीजेपी ने फिर से एक बार गोपी चंद मीना पर अपना भरोसा चताया है वही अगर यहां के जातिकत समिकरण पर गौर करें तो आपको बता दे इस सीट मीना बहुलिय सीट है और इस विधानसवा में गूजर वोटर की संख्या करीब 27 से 30 हजार है इसके अलावा सी वोटर की संख्या करीब 35 से 40 हजार है जो किसी भी प्रत्याशी की हारजीत का समिकरण पै करते हैं दनगरी न्यूस के खांस प्रोग्राम चनावी नगरी में अभी के लिए फिलाल इतना ही अगली कड़ी में बात करेंगे अगले विधानसवा शेत्र की तब तक के लिए नमस्त